ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 19 अप्रेल 2024 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे बाप आए हैं सारी दुनिया का हाहा कार मिटाकर जैजे कार करने पुरानी दुनिया में है हाहा कार नई दुनिया में है जैजे कार मीठे बच्चे बाप आए हैं सारी दुनिया का हाहा कार मिटाकर जैजे कार करने पुरानी दुनिया में है हाहा कार नई दुनिया में है जैजे कार प्रश्न कौन सा इश्वर्य नियम है जो गरीब ही बाप का पूरा वर्सा लेते साहुकार नहीं ले पाते उत्तर इश्वर ये नियम है पूरा बेगर बनो जो कुछ भी है उसे भूल जाओ तो गरी बच्चे सहज ही भूल जाते हैं परन्तु साहुकार जो अपने को स्वर्ग में समझते हैं उनकी बुद्धी में कुछ भूलता नहीं इसलिए जिनको धन, दौलत, मित्र, संबंदी याद रहते वह सच्चे योगी बन ही नहीं सकते हैं उन्हें स्वर्ग में उँच पद नहीं मिल सकता ओम शांती मीठे मीठे निश्चे बुद्धी बच्चे तो अच्छी रीती जानते हैं उन्हों को पक्का निश्चे है कि बाप आया है सारी दुनिया का जगड़ा मिटाने जो सयाने समझदार बच्चे हैं वह जानते हैं इस तन में बाप आये हुए हैं जिसका नाम भी है शिव बाबा क्यों आये हैं? हाहा कार को मिटा कर जैजे कार कराने मृत्यू लोक में कितने जगड़े आदी हैं? सब को हिसाब किताब चुक्तू कर जाना है अमर लोक में जगड़े की बात नहीं यहां कितना हंगामा लगा हुआ है कितनी कोट जज आदी हैं? मारा मारी लगी हुई है विलायत आदी में भी देखो हाहा कार है सारी दुनिया में खिटपिट बहुत है इसको कहा जाता है पुरानी तमो प्रधान दुनिया किचला ही किचला है जंगल ही जंगल है बेहद का बाप ये सब कुछ मिटाने के लिए आए है अभी बच्चों को बहुत सयाना समझदार बनना है अगर बच्चों में भी लड़ाई जगड़ा होता रहेगा कोई खिटखिट ना हो ये भी बच्चे समझते हैं ये पुरानी दुनिया है अनेक धर्म है तमो प्रधान विशश वर्ल्ड है सारी दुनिया पतित है पतित पुरानी दुनिया में जगड़े ही जगड़े है इन सब को मिटाने जैजे कार कराने बाप आते हैं हर एक जानते हैं इस दुनिया में कितना दुख और अशान्ती है इसलिए चाहते हैं विश्व में शान्ती हो अब सारे विश्व में शान्ती कोई मनुश्य कैसे कर सकेंगे बेहद के बाप को ठिक कर भित्तर में लगा दिया है ये भी खेल है तो बाप बच्चों को समझाते हैं अब खड़े हो जाओ बाप के मददकार बनो बाप से अपना राज भागे लेना है कम नहीं अधा सुक है बाप कहते हैं मीठे बच्चे ड्रामा अनुसार तुमको बेहद का बाप पदमा पदम भाग्यशाली बनाने आया हूँ भारत में ये लक्ष्मी नारायन राज करते थे भारत स्वर्ग था स्वर्ग को ही कहा जाता है वंडर ओफ वर्ल्ड त्रेता को भी नहीं कहेंगे ऐसे स्वर्ग में आने का बच्चों को पुरुशार्थ करना चाहिए पहले पहले आना है बच्चे चाहते भी हैं हम स्वर्ग में आये लक्ष्मी वा नारायन बने अभी इस पुरानी दुनिया में बहुत हाहा कार होनी है रक्त की नदियां बहनी है रक्त की नदियों के बाद होती हैं घी की नदियां उनको कहते हैं चीर सागर यहां भी बड़े तलाब बनाते हैं फिर कोई दिन मुकरर होता है जो आकर उसमें दूद डालते हैं उसमें फिर सनान करते हैं शिवलिंग पर भी दूद चड़ाते हैं सत्यूक की भी एक महमा है कि वहां घी दूद की नदियां है ऐसी कोई बात नहीं है हर पांच अजार वर्स के बाद तुम विश्व के मालिक बनते हो इस समय तुम गुलाम हो फिर तुम बादशा बनते हो सारी प्रकरती तुम्हारी गुलाम बन जाती है वहां कभी बेकाइदे बरसात नहीं पड़ती नदियां उचल नहीं खाती कोई उपद्रव नहीं होता यहां देखो कितने उपद्रव है वहां पक्के वैश्नव रहते हैं विकारी वैश्नव नहीं यहां कोई वेजिटेरियन बना तो उनको वैशनव कहते हैं परन्तु नहीं विकार से एक दो को बहुत दुख देते हैं बाप कितना अच्छी रीती समझाते हैं ये भी गायन गावडे का छोरा सिरीक्रस्न तो गावडे का हो नहीं सकता है वै तो बैकुंट का मालिक है फिर चौरासी जन्म लेते हैं ये भी तुम अभी जानते हो कि हमने भक्ती में कितने धक्के खाए पैसे बरबाद किये बाबा पूचते हैं तुमको इतने पैसे दिये राज भागे दिया सब कहां गया तुमको विस्व का मालिक बनाया फिर तुमने क्या किया बाप को ड्रामा को जानते हैं नई दुनिया सो पुरानी दुनिया पुरानी दुनिया सो नई दुनिया बनती है ये चक्र है जो कुछ पास्ट हुआ वह फिर रिपीट होगा बाप कहते हैं अभी थोड़ा समय है पुरुशार्थ कर भविश्य के लिए जमा करो पुरानी दुनिया का सब कुछ मिट्टी में मिल जाना है साहुकार इस ग्यान को लेंगे नहीं बाप है गरीब निवाज गरीब वहां साहुकार बनते हैं साहुकार वहां गरीब बनते हैं अभी तो पदमपती बहुत हैं, वे आएंगे परन्तु गरीब बनेंगे, वे अपने को स्वर्ग में समझते हैं, वे बुद्धी से निकल नहीं सकता, यहां तो बाप कहते हैं सब कुछ भूल जाओ, खाली बेगर बन जाओ, आजकल तो किलो ग्राम किलो मीटर आधी क्या-क्या निकाला है, जो राजा गदी पर बैठता है, वे अपनी भाशा चलाते हैं, विलायत की नकल करते हैं, अपना अकल तो है नहीं, तमु प्रधान है, अमेरिका आधी में विनाष की सामगरी में देखो कितना धन लगाते हैं, एरोपलेन से बॉम साधी गराते हैं, आग लगनी हैं, बच्चे जानते हैं बाप आते ही हैं विनाश और इस्थापना कराने, तुम्हारे में भी समझाने वाले सब नंबर वार हैं, सब एक जैसे निश्च बुद्धी नहीं हैं, जैसे बाबा ने किया, बाबा को फालो करना चाहिए, पुरानी दुनिया में ये पाई पैसे क्या करेंगे, आजकल कागज के नोट निकाले हैं, वहां तो सिक्के होंगे, सोने के महल बनते हैं, तो सिक्कों का वहां क्या मूल है, जैसे कि सब कुछ मुफ्त में है, सतो प्रधान धरनी है न, अभी तो पुरानी हो गई ह वह है सतो प्रधान नई दुनिया, बिलकुल नई जमीन है, तुम सूच्म वतन में जाते हो तो शूबी रसाधी पीते हो, परन्तु वहां जाड आदी तो है नहीं, ना मूल वतन में है, जब तुम बैकुंट में जाते हो, तब वहां तुमको सब कुछ मिलता है, बुद्ध नाम है ब्रह्म महतत्व परन्तु है, पोलार, जैसे ये स्टार ठेरे हुए हैं आकाश में, वैसे तुम बहुत छोटी छोटी आत्माय ठेरी हुई हो, इस्टार्स देखने में बड़े आते हैं, ऐसे नहीं कि ब्रह्म तत्व में कोई बड़ी बड़ी आत्माय होंगी, ये बुद्धी से काम लेना है, विचार सागर मन्थन करना है, तो आत्माय भी उपर में ठेरती हैं, छोटी बिंदी हैं, ये सब बातें तुमको धारन करनी हैं, तब किसको धारन करा सकेंगी, टीचर जरूर खुद जानते हैं, तब तो औरों को पढ़ाते हैं, नहीं तो टीच भी नंबर वार हैं, तुम बच्चे बैकुंट को भी समझ सकते हो, ऐसे नहीं कि तुमने बैकुंट नहीं देखा है, बहुत बच्चों ने साक्षातकार किया है, वहां सुएंबर कैसे होता है, क्या भासा है, सब कुछ देखा है, पिछाडी में भी तुम साक्षातकार करें परंतु करेंगे वही जो योग युक्त होंगे बाकी जिनको अपने मित्र संबंदी धन दौलत याद आते रहेंगे वह क्या देखेंगे सच्चे योगी ही अंत तक रहेंगे जिनों को बाब देख खुश होंगे फूलों का ही बगीचा बनता है बहुत तो दस पंद्रा वर्स रहकर भी चले जाते हैं उनको कहेंगे अक्के फूल बड़ी अच्छी अच्छी बच्चियां जो मम्मा बाबा के लिए भी डायरेक्शन ले आती थी ड्रिल कराती थी वे आज है नहीं ये बच्चियां भी जानती हैं और बाब दादा भी जानते हैं कि माया बड़ी दस्त है ये है माया से गुप्त लड़ाई गुप्त तूफान बाबा केते हैं माया तुमको बहुत हैरान करेगी ये हार जीत का बना हुआ ड्रामा है तुम्हारी कोई हत्यारों से लड़ाई नहीं है ये तो भारत का प्राचीन योग नामी ग्रामी है जिस योगबल से तु तुम ये बनते हो, बाहु बल से कोई विश्व की बादशाही ले न सके, खेल भी वंडर्फुल है, कहानी है दो बिले लड़े मखण, कहा भी जाता है सैकेंड में विश्व की बादशाही, बच्चियां साक्षात कार करती हैं, कहती हैं स्रीकृष्ण के मुख में माखन है, व पुगबल से तुम विश्व की बादशाही रूपी माखन लेते हो। राजाई के लिए कितनी लडाई होती है और कितने लडाई से खत्म होते हैं। इस पुरानी दुनिया का हिसाब किताब चुक्तू होना है। इस दुनिया की कोई भी चीज रहनी नहीं है। बाप की स्रीमत है बच्चे हीर नो इविल, सी नो इविल। उन्होंने बंदरों का एक चित्र बनाया है। आजकल तो मनुष्यों का भी बनाते हैं। आगे चीन की तरफ से हाती दात की चीज़ें आती थी। चूडियां भी काँच की पहनते थे। यहां तो जेवर आधी पहनने के लिए नाकान आधी छेदते हैं। सत्युग में नाकान छेद करने की जरूरत नहीं। यहां तो माया ऐसी है जो सब के नाकान काट लेती है। तुम बच्चे अब सुच्छ बनते हो, वहां नैचुरल ब्यूटी रहती है। कोई चीज लगाने की जरूरत नहीं। यहां तो शरीर ही तमो प्रधान तत्वों से बनते हैं। इसलिए बीमारियां आधी होती हैं। वहां ये बातें होती नहीं। अभी तुम्हारी आत्मा को बहुत खुशी है कि हमको बेहद का बाप पढ़ाकर न जोग। भक्त लोग इन बातों को नहीं जानते। तुम्हारे में भी खुश रहें और इन बातों का सिम्रण करते रहें। ऐसे बच्चे बहुत थोड़े हैं। अब लाओं पर कितने अत्याचार होते हैं। जो गायन है द्रोपदी का वह सब प्रैक्टिकल में हो रहा है। द्रोपदी ने क्यों पुकारा। ये मनुष नहीं जानते। बाप ने समझाया है तुम सब द्रोपदीया हो। ऐसे नहीं फीमेल सदे फीमेल ही बनती है। दो बारी फीमेल बन सकती है। जास्ती नहीं। माताएं पुकारती हैं बाबा रक्षा करो। हमको दुशासन विका के लिए हैरान करते हैं इसको कहा जाता है वैश्यालाय स्वर्ग को कहा जाता है शिवालाय वैश्यालाय है रावन की स्थापना शिवालाय है शिवाबा की स्थापना और तुमको नौलेज भी देते हैं बाप को नौलेजफुल भी कहा जाता है ऐसे नहीं नौलेजफुल माना सब के दिलों को जानने वाला इन से फाइदा क्या बाप कहते हैं ये स्रश्टी के आदी मद्य अंति की नौलेज मेरे बिगर कोई दे न सके मैं ही तुम को बैठ पढ़ाता हूं ग्यान सागर एक ही बाप है वहाँ है भक्ती की प्रालब्द सत्यूग त्रेता में भक्ती होती नहीं पढ़ाई से ही राजधानी स्थापन हो रही है प्रेजिडेंट आदी के देखो कितने वजीर हैं एडवाइस देने के लिए वजीर रखते हैं सत्यूग में वजीर रखने की जरूरत नहीं अब बाप तुमको अक्ल मंद बनाते हैं ये लक्षमी नारायन देखो कितने अक्ल मंद थे बेहद की बातशाही बाप से मिलती है शिव जैन्ती बाप की मनाते हैं जरूर शिव बाबा भारत में आकर विस्व का मालिक बना कर गए है लाखों वर्स की बात नहीं है कल की तो बात है अच्छा ज्यादा क्या समझाओं बाप कहते हैं मन मना भव वास्ता में ये पढ़ाई इशारे की है अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्यसार पहला बाप का पूरा मददकार बनने के लिए सयाना समझदार बनना है अंदर कोई खिटिपिट नहो दूसरा इस्थापना और विनाश के करतवे को देखते हुए पूरा निश्चय बुद्धी बन बाप को फालो करना है पुरानी दुनिया के पाई पैसे से बुद्धी निकाल पूरा बेगर बनना है मित्र संबंधी धन दौलत आदी सब कुछ भूल जाना है वर्दान संगठन में रहते सबके सिनेही बनते बुद्धी का सहारा एक बाप को बनाने वाले कर्म योगी भव कोई कोई बच्चे संगठन में सिनेही बनने के बजाए नियारे बन जाते है डरते हैं कि कहीं फसना जाएं इससे तो दूर रहना ही ठीक है लेकिन नहीं 21 जन्म परिवार में रहना है अगर डर कर किनारा करेंगे तो ये भी कर्म सन्यासी के संसकार हुए कर्म योगी बनना है कर्म सन्यासी नहीं संगठन में रहो सबके सिने ही बनो लेकिन बुद्धी का सहारा एक बाप हो दूसरा न कोई बुद्धी को कोई आत्मा का साथ गुणवा कोई विशेशता आकरसित ना करे तब कहेंगे कर्म योगी पवित्र आत्मा सलोगन बाब दादा के राइट हैंड बनो लेफ्ट हैंड नहीं अच्छा ओम शांती ओम शांती ओम शांती